4 जून को जो इलेक्शन रिजल्ट आए उसे देखने के बाद पूरा देश चौंक गया। सभी समीकरण, एग्जिट पोल्स और एक्सपर्ट ओपिनियंस को धता बताते हुए इंडिया गठबंधन ने उम्मीद से इतर प्रदर्शन किया और 232 का आंकड़ा छू लिया, जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी 10 साल बाद सरकार बनाने के लिए अपने सहयोगियों, खासकर टीडीपी और जेडीयू पर निर्भर हो गई। तो चलिए आपको बताते हैं कि Nitish Kumar और Chandrababu Naidu क्यों NDA का साथ नहीं छोड़ सकते और उनके साथ बने रहने की क्या वजहें हैं। कल जैसे कि आप सब जानते हैं, मोदी 3.0 मंत्रिमंडल की शपथ ली गई, जिसमें टीडीपी के हिस्से में भी काफी कुछ आया और जेडीयू के हिस्से में भी काफी कुछ आया। पर यहां हम बात करेंगे खासकर टीडीपी की, कि टीडीपी आखिर Narendra Modi और NDA का साथ क्यों नहीं छोड़ सकती। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के नतीजे मंगलवार को सामने आ गए। भारतीय जनता पार्टी बहुमत से दूर रही, लेकिन NDA दो सौ बानवे सीटों पर जीत हासिल करने में कामयाब हो गई, जबकि इंडिया गठबंधन ने 234 सीटों पर जीत दर्ज की है। चुनावी नतीजों में NDA की सरकार बनती दिखी और सरकार बन भी गई। पीएम Narendra Modi के नेतृत्व में भाजपा ने 2014 और 2019 में आसानी से बहुमत हासिल कर लिया था, लेकिन एक दशक में पहली बार है जब BJP ने बहुमत का आंकड़ा पार नहीं करा। आंध्र प्रदेश में Chandrababu Naidu की पार्टी टीडीपी ने शानदार जीत हासिल की। इसके बाद से बिहार के Nitish Kumar और नायडू दोनों किंग मेकर की भूमिका में आ गए थे। कयास ये लगाए जा रहे थे कि नायडू और नीतीश पाला बदल सकते हैं, पर ऐसा हुआ नहीं। BJP 10 साल बाद अपने सहयोगियों, खासकर टीडीपी और जेडीयू पर निर्भर रही। तो चलिए आपको बताते हैं कि Chandrababu Naidu क्यों NDA नहीं छोड़ सकते, ना अब, ना बीच में, ना 5 साल बाद। हालांकि वक्त का क्या पता, कुछ भी हो सकता है, पर फिलहाल जो समीकरण बने हैं उसमें Chandrababu Naidu NDA या BJP छोड़ते हुए जाते नहीं दिख रहे हैं, और वो इसलिए तेलुगु देशम पार्टी यानी टीडीपी साल 1996 में पहली बार NDA में शामिल हुई थी। उस समय Chandrababu Naidu एक युवा नेता थे। हालांकि उन्होंने साल 2018 में NDA का साथ छोड़ दिया और उनकी पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। 2018 में तेलंगाना विधानसभा चुनाव में टीडीपी सिर्फ 2 सीटों पर सिमट गई और 2019 में आंध्र प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव में भी उसे मात्र 23 सीटें ही मिली। इस साल फरवरी में टीडीपी एक बार फिर NDA में शामिल हो जाती है और इसका फायदा पार्टी को होता है। Chandrababu Naidu की पार्टी आंध्र प्रदेश विधानसभा की 175 सीटों में से 135 सीटों पर जीत हासिल कर लेती है, जबकि लोकसभा की 16 सीटों पर उसने कब्जा जमा लिया।
इसके बाद नायडू लगभग दो दशकों में पहली बार किंग मेकर की भूमिका में आ जाते हैं और BJP का साथ छोड़कर जाने के बाद टीडीपी और नायडू को जो नुकसान हुआ, जो नुकसान उन्हें झेलना पड़ा और उसके बाद NDA में वापस आने से हुए फायदे को देखकर तो यही लगता है कि नायडू अब तो NDA का साथ छोड़ने वाली बातें सपने में भी नहीं करेंगे, क्योंकि शायद वो ये बात समझ गए हैं कि NDA में बने रहने से ही उनको जन समर्थन मिल रहा है। अकेले रहने से, ये पाला बदल लेने से उन्हें फिर से नुकसान हो सकता है और वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेंगे। कल जो मंत्रिमंडल विस्तार हुआ उसमें टीडीपी को दो मंत्री पद दिए गए हैं। एक कैबिनेट मंत्री का पद है और दूसरा राज्य मंत्री का पद है, जो लगभग टीडीपी की टोटल जो सीट्स उन्होंने लोकसभा में जीती हैं उस पर साढ़े बारह प्रतिशत है। आगे जो मामला, जो पेच फंसा है वो लोकसभा स्पीकर की कुर्सी पर फंसा है। यहां टीडीपी ने NDA में डिमांड रखी है कि जो लोकसभा स्पीकर का पद है वो भी टीडीपी को दिया जाना चाहिए। इसको लेकर Chandrababu Naidu के जो तेवर हैं वो मुखर हैं और देखना दिलचस्प रहेगा कि NDA या मोदी उनको कैसे मनाते हैं। क्या लोकसभा स्पीकर का पद Chandrababu Naidu की पार्टी के पास जाता है या फिर मोदी उनके मान मनोबल में काम हो जाते हैं और लोकसभा स्पीकर की कुर्सी पर कोई और बैठता है। तो फिलहाल जो समीकरण बने हैं उनसे तो यही लग रहा है कि NDA की सरकार स्थिरता से आने वाले पांच साल चलने वाली है। बाकी वक्त का क्या पता कब चाचा पलटी मार जाएं या कब नायडू छोड़कर चले जाएं या कुछ और हो जाए। ये भारत की राजनीति है, इसको समझना इतना आसान नहीं है और इसके बारे में भविष्यवाणी करना तो बिल्कुल असंभव सा है।